नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। इस वीडियो में हम लोग न्यूक्लियर फ्यूल कॉम्प्लेक्स के स्टिपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी फर्स्ट के पेपर का डिस्कशन करेंगे, जो कि 8 जुलाई 2021 जो कि आज ही के डेट में पेपर हुआ है। तो आप लोगों ने जो क्वेश्चन भेजा है उसी के अनुसार यहाँ पर हमने क्वेश्चन को रखा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप लोगों का ये पहला क्वेश्चन है, जैसे in which process temperature remains constant. ये आपका जो पेपर हुआ है आज, जो कि 8 जुलाई 2021 को हुआ है, उसी का ये पेपर है। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन आया था जैसे कि आपका in which process temperature remains constant, यानी कि जो टेम्परेचर होता है किस प्रोसेस में कांस्टेंट रहता है, तो आइसोथर्मल प्रोसेस। तो उष्मागत जो होता है उष्मागत की प्रोसेस में, उसी में जो होता है आपका आइसोथर्मल प्रोसेस, यानी कि समताप प्रक्रम, तो उसी का यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस प्रोसेस में हमेशा टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, वह हमेशा क्या रहता है, आइसोथर्मल प्रोसेस रहता है। दूसरा यहाँ पर है entropy of water at zero kelvin is, जो जीरो केल्विन पर वाटर की एंट्रोपी कितनी होती है, तो जीरो होती है। ये क्वेश्चन आपका आया हुआ था। फिर और क्वेश्चन था आपका जैसे कि यहाँ पर है high speed engine cam and follower profile, यानी कि हाई स्पीड इंजन के लिए जो कैम और फॉलोवर प्रोफाइल होता है वह कैसा होता है, तो साइक्लोइडल प्रोफाइल वहाँ पर बनता है। ठीक, इसके बाद आपका और अगला क्वेश्चन आया था जैसे कि यहाँ पर चौथे नंबर का है the draft or taper allowance on casting in generally, कह रहा है कि कास्टिंग के लिए जो अलाउंस दिया जाता है, ड्राफ्ट या टेपर जो अलाउंस दिया जाता है कास्टिंग के लिए, वह जनरली कितना होता है, तो वह एक से दो एम एम पर एम होता है। ठीक, देखिए पांचवा है in centrifugal casting method which core is used, यानी कि जो सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग होता है मेथड, उसमें हम लोग कौन सा कोर यूज करते हैं, तो उसमें हम लोग कोई भी कोर यूज नहीं करते हैं। ठीक, इसके बाद और अगला क्वेश्चन आपका आया था file used for wood work, यानी कि लकड़ी के कार्य के लिए हम लोग कौन सा फाइल या रेती यूज करते हैं, तो रस्प कट फाइल यानी कि रस्प कट रेती हम लोग यूज करते हैं लकड़ी के कार्यों के लिए। सातवां क्वेश्चन आया था the primary unbalanced force is maximum, यानी कि जो प्राइमरी अनबैलेंस फोर्स होता है यह मैक्सिमम होता है। कह रहा है when the angle of inclination, किस एंगल पर होता है of the crank with the line of stroke, तो लाइन ऑफ स्ट्रोक के किस क्रैंक के किस एंगल पर प्राइमरी अनबैलेंस फोर्स का मान मैक्सिमम होता है, तो जीरो डिग्री और 180 डिग्री पर क्या होता है, ये मैक्सिमम होता है। आठवां क्वेश्चन है the toughness of a material when it is heated, यानी कि जब किसी पदार्थ को हम लोग हीट करते हैं तो जो उसकी टफनेस होती है वह क्या होती है, तो उसकी टफनेस क्या होती है, डिक्रीज कर जाती है। ठीक, नौवां क्वेश्चन यहाँ पर है which is more ductile between Copper, aluminium and mild steel. तो कॉपर, एल्युमिनियम और माइल्ड स्टील में जो हमारा माइल्ड स्टील होता है वह क्या होता है, सबसे ज़्यादा डक्टाइल होता है। तो डक्टाइल मटेरियल क्या हो जाएगा हमारा, mild steel. In simple supported beam, in SSB मतलब simple supported beam with UDL मतलब uniform distributed load, bending moment is. तो simple supported beam with uniform distributed load में जो बेंडिंग मोमेंट होता है वह कितना होता है, तो ये होता है हमारा W L square by eight होता है। अब ग्यारह नंबर का यहाँ पर है which has maximum molecular mass, sorry minimum, minimum की यहाँ पर हाइड्रोजन है ना, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन आया हुआ था कि किसके पास मिनिमम मॉलिकुलर मास होता है, तो हाइड्रोजन के पास क्या होता है, मिनिमम मॉलिकुलर मास होता है। ठीक, अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है the fuel are used in boiler is. तो जो बॉयलर होता है उसमें कौन सा फ्यूल यूज किया जाता है, तो non caking bituminous coal use किया जाता है। यहाँ पर ये हो गया हमारा। अब इसके बाद तेरह नंबर का आपका क्वेश्चन है the efficiency of Joule cycle is. जो जूल साइकिल होता है उसकी दक्षता कितनी होती है, तो देखिए सबसे ज़्यादा दक्षता जो होता है वो हमारा कार्नोट साइकिल का होता है। बाकी जितने भी साइकिल होते हैं उनकी दक्षता कार्नोट साइकिल की अपेक्षा कम ही होती है। तो यहाँ पर भी ऐसे क्वेश्चन पूछा गया था the efficiency of Joule cycle is, तो लेस देन कार्नोट साइकिल, ये वाला ऑप्शन आपका सही हो जाता है वहाँ पर। अब है चौदह नंबर का question, stress inside spherical shell is. तो स्फेरिकल सेल के जो आंतरिक सतहों में होती हैं उसमें स्ट्रेस कितना होता है, तो पी डी अपॉन फोर टी होता है। तो पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है shear stress in a principal plane. तो जो प्रिंसिपल प्लेन होता है उसमें शियर स्ट्रेस क्या होता है, तो जीयर जीरो होता है। ठीक, तो जीरो करेक्ट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर का आपका क्वेश्चन आया था जैसे कि beam of uniform strength which is, तो beam of uniform strength which is uniform bending moment. ठीक, अब सत्रह नंबर का क्वेश्चन है pressure P exerted inside cylinder shell कैसा होता है, तो सिलेंडर सेल के इनसाइड में जो प्रेशर पी एग्जर्ट होता है कैसा होता है, तो कह रहे हैं इंक्रीज डायमीटर, डायमीटर में बढ़ता है और डिक्रीज लेंथ, लेंथ में घटता है। अब अठारह नंबर का और क्वेश्चन पूछा था screw used for power transmission should have, क्या होता है, हाई एफिशिएंसी। तो हाई एफिशिएंसी के लिए हम लोग स्क्रू यूज करते हैं पावर ट्रांसमिशन के लिए। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है cast iron is a, cast iron कैसा मटेरियल होता है, तो आपका ब्रिटाइल, ब्रिटाइल मतलब होता है भंगुर, तो कास्ट आयरन यानी कि ढलवा लोहा जो होता है या भंगुर पदार्थ होता है। बीस नंबर का क्वेश्चन है in ball bearing cage is provided to, तो किस लिए किया जाता है, तो maintain ball at fix distance apart. ठीक, इक्कीस नंबर का और क्वेश्चन आया था in four stroke engine minimum temperature occur at, जो फोर स्ट्रोक इंजन होता है उसमें मिनिमम टेम्परेचर कहाँ पर उत्पन्न होता है, तो बिगिनिंग ऑफ सक्शन यानी कि जो सक्शन स्ट्रोक होता है उसके प्रारंभ में ही सबसे कम टेम्परेचर जनरेट होता है।
बाईस नंबर क्वेश्चन है, pre ignition occurs due to, pre ignition किसके कारण होता है? तो red hot carbon, cylinder wall too hot and high compression ratio के कारण होता है। तेईस नंबर क्वेश्चन था कि testing of IC engine is done to, तो वहाँ पर जो आपको ऑप्शन मिलेगा ऑल ऑफ these वाला ऑप्शन आपका सही था उसमें। अब इसके बाद चौबीस नंबर क्वेश्चन है, nuclear reactor is used for, तो न्यूक्लियर रिएक्टर किसके लिए यूज किया जाता है? तो इसमें जो आपका ऑल ऑफ these वाला ऑप्शन था वो वाला आपका सही हो जाता, ठीक। और यहाँ पर पच्चीस नंबर का जो क्वेश्चन है, the predominant isotope of the naturally occurring demand element is, तो देखिए जो प्रीडोमिनेंट आइसोटोप होता है नेचुरली जो अकर मतलब उपस्थित होता है वो रहता है यूरेनियम दो सौ अड़तीस का। यूरेनियम दो सौ अड़तीस यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है आपका। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, a body will sink down in water when क्या होता है, when buoyancy force is less, तो जब बायोनेंसी फोर्स लेस होती है, कम होती है, तो वो हमारा जो बॉडी होता है वह पानी में डूब जाता है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, product of periodic time and frequency, तो जो हमारा पीरियाडिक टाइम होता है और फ्रीक्वेंसी होता है इसका मल्टीपल क्या होता है? तो हमें भी पता हो कि T equal to one by F होता है और T into F, T into F का मान पूछा था तो ये हमारा कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो ऑप्शन यहाँ पर जो आपका वन वाला था वही सही हो जाता। कंटिन्यूटी इक्वेशन क्या होता है, ये बहुत ही आसान इक्वेशन है, ये तो आपको पता ही होगा। तो A one V one equal to A two V two होता है। ट्वेंटी नाइन नंबर वाला है, non consumable electrode is used in, जो नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होता है यह कहाँ पर यूज किया जाता है? तो टी I ji welding यानी कि टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग में यूज किया जाता है नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड। तीस नंबर क्वेश्चन है, to measurement flow rate with venturi meter is used in, तो देखिए ये कहाँ किया जाता है, anywhere and any position, तो कहीं पर भी और किसी भी पोजीशन पर किया जा सकता है। प्रेशर बिलो एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तो प्रेशर बिलो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहाँ पर होगा, सक्शन, नेगेटिव और वैक्यूम प्रेशर, ये होता है इसका नाम। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, centroid of displaced volume of fluid, तो ये सेंटर ऑफ बायोनेंसी यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाता है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, number of pair in coupling rod of locomotive, तो लोकोमोटिव में जो आपका कपलिंग रॉड होता है उसमें नंबर ऑफ पेयर कितने होते हैं, तो आपको भी पता होगा वो चार टर्निंग पेयर उसमें होते हैं। अब यहाँ पर देखिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, पार्शियल बैलेंसिंग काजेज किसके कारण होता है पार्शियल बैलेंसिंग, तो हैमर ब्लो, स्विंग कपल, इसके बाद variation of tractive force in the line of stroke, इनके कारण आता है पार्शियल बैलेंसिंग।
थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, arc produced in welding due to, तो arc produced in welding due to किसके कारण होता है? कॉन्टेक्ट रेजिस्टेंस के कारण क्या होता है, आर्क उत्पन्न होता है वेल्डिंग में। छत्तीस नंबर का क्वेश्चन है अब, non consumable electrode is used in, तो जो नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होता है कहाँ पर यूज किया जाता है? तो टीआईजी वेल्डिंग में यूज किया जाता है। ये क्वेश्चन देखिए रिपीट हो गया है। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, thermoplastic material is, thermoplastic material कैसा होता है? तो do not become hard with the application of heat and pressure and no chemical change. Thirty eight number question है, an eutectoid steel consist of, जो यूटेक्टाइड स्टील होता है वह क्या रखता है? तो यह पूरा का पूरा आपका पियरलाइट या परलाइट, इसी की कोई कोई बोलते हैं, तो पियरलाइट या परलाइट जो भी आप इसे पढ़ते हो, तो ये पूरा का पूरा क्या रहता है, परलाइट रहता है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, shock resistance of steel is due to, तो शॉक रेजिस्टेंस स्टील में किसके कारण आता है? तो टफनेस के कारण आता है। तो दोस्तों यही था आपका पेपर जो कि आपके द्वारा बताया गया था। तो यही था आपका मैकेनिकल का स्टिपेंडियरी ट्रेनिंग कैटेगरी फर्स्ट का पेपर, जो कि न्यूक्लियर फ्यूल कॉम्प्लेक्स आठ सात दो हज़ार इक्कीस को पेपर हुआ है। ठीक, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.